नमश्कार दोस्तों हॉक फी नियूस में आप सभी का इस वक्त खुले दिल से स्वागत है दोस्तों एक तरफ जहां दिल्ली से लेकर कश्मीर तक कश्मीर से लेकर पश्चे मंगाल तक देश में जो लकडबगे गैंग के लोग हैं जो जे नियू तथा वामपन थी दलों के जो लोग हैं वो लगातार देश के खिलाब विश्वाबन करने में चूक नहीं रहें दूसरी तरफ हमारी जो सेनाए हैं हमारे जो सशस्रिबल हैं हमारी पुलिस वो भी इनका सर्दियों में पिछवाड़ा सुजाने में कोई कमी छोड़ती नहीं नज़रा रही अच्छा दूसरी तरफ इस समय बंगाल में जिस तरीके की शर्मनाक हरकत हो रही है जहां एक तरफ शर्जील इमाम को आज ग्रफतार कर लिया गया तुरंत देखी है नहीं एक दो दिन पहले बयान दिया और उनको तुरंत ग्रफतार भी कर लिया गया है एक बड़ी कामियादी है जिसे कहते हैं भारत के प्रशासन के की हम कहेंगे लेकिन साथ साथ जो दूसरे बंगाल के अंदर जिस तरीके से जिहादी विश्वमन किया जा रहा है और वसंद पंचमी का त्योहर देशवर में मनाया जा रहा है लोग सरस्वती माता की पूजा करते हैं लेकिन वैसे में कलकत्ता में सरस्वती माता की जो पूजा होती है उसमें कई पंडालों में लोग अभी भी जो है CAA और NRC के खिलाफ पोस्टर लगा रहे हैं बयान बाजी कर रहे हैं देश के खिलाफ जम कर जिसे कहते हैं हमारे धार्मी कारेकर्मों को भी उन्हों है राजनीती का अपनी जिहादी राजनीती का अखाड़ा बना कर रग दिया हमारे कॉमेंट बॉक्स में जैशी राम लिखिये ममता दीदी को ममताज ब्यानों कहकर पुकार ये खुले आम आप कॉमेंट बॉक्स में आपकी पूरी जिसे कहते हैं लोगतंतर में यदि कुछ लोगों को भारत के टुकड़े कर देने की ऐसी बाते फिलाने की और असा और जो हमारे देश का चिकन नेक जिसे कहते हैं इंडिया का उस बेल्ट को काट रहे की बात जो लोग करते हैं अगर यह अगर किसी की अभी व्यक्ति के आजादी है तो अरुन जी मैं समगता हूँ इस देश में ममता को ममताज बैनों कहने की भी हमारी आजादी है ममता दीदी को जैशी राम के नारे लगाने की भी हमें पूरी पूरी आजादी है दोस्तों मैं समगता हूँ अपनी इस आजा पूजा के पंडालों में भी अपनी जिहादी राजनिती करने से जो त्रणमूल कॉंग्रेस के जो गुंडे जो लुचे लफंगे हैं वो बाज नहीं आ रहे हैं उसके बारे में बताईए देखिए पश्यमंगाल से लगातार जिस सरीके से हिंसा की खबरे आती रहती है और द बीच खबर जो देखने को मिली वो ये कि मद्धे कॉलकता में बंगा बंशी कॉलिज के सरसुती पंडाल को पतंगों से सजाया गया था और जिन पर CA और NRC के खिलाफ नारी लिखे गई हैं सवाल ये उठता है कि धार्मिक भावना का ये त्यहार है धार्मिक सद भावना का पत्री बात जिस सरीके से सरसुती पूझा के पंडालों में भी CA और NRC के जो पोस्टर देखे गए उनके खिलाफ तो ये बहुत बड़ा सवाल है कि धार्मिक सद भावना के जो पंडाल है धार्मिक भावना के जो पंडाल है उनमें भी आप सियासत जो है डाल रहे हैं और स सियासत भी किस्षूं की आप देश को बाटने कि देश के लोगों को बाटने की सियासत आप जो कर रहे हैं जीहादी मंसुबै के दीओ-प्रातर से जहादीयों का फ्लैटफॉरम बन चुका है उनका दायाँ आだ बन चुका है वाम बंदु जो राजनित है । नहीं रज़क करें जो जामिया में गोलियां चलाने वाले और पत्थर चलाने वाले पत्थर बाजों को जामिया में दिली में उनको पांच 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 लाक रुपे का मुआफजा देते हैं उनको वक्फ बोर्ड में नौकरी देते हैं तो यह जो जिस तरीके की वामपंथी राजनीती है आपको एक बात मालूम होगी दर्शकों शायद पर्चिम बंगाल में तकरीबं 36 ते 37 साल वो तक वाम чувश्च पार्टियों का मजदूर उनियनों के नाम पे जो ड्रमयबाजीकरिए गए मजदूरों को बहुत लंबे समय तक हरताल पर रखके पूरे बंगाल का जिसे कहते हैं वहां का जो आर्थिक धाचा था उसे तरोड मरोड का रख दिये एक समय पर बंगाल जो है भारत की आर्थिक राज़नी कही जाती थी बंगाल आज वही बंगाल आज वहां के लोग जो है ममता बेनर्जी ने उनके 36-36 साल पुराने कीले को वहाँ पर तोड़ा ममता बेनर्जी ने और उसके बाद वामपंथियों से भी जदा गए गुजरे मतलब वामपंथि तो वामपंथि राजनीती करते तो ये तो सीधे-सीधे खुले आम जिहादी राजनीती पर उता रही है मतलब इन्होंने वामपंथियों को भी पीछे छोड़ दिया वामपंती भी कहते हूंगी यार इतने बड़े देश-द्रोही तो हम भी नहीं हैं जितने ममता बानों ने जो जिस तरीके की वहाँ पर लिमिट क्रोस कर दी हैं त्लनमूर कॉंग्रेस के गुंडे खोले आम भाजपा नेताओं को जो है जान से मारते हैं उनकी पिटाई करते ह हैं तोड़ाई करते हैं उनके घरों में आग लगाते हैं इस तरीके की हरकते हैं आए दिन जो बंगाल में हो रही हैं लेकिन इस पर ममताब इनरजी को काट तो खून नहीं बिलकुल शिवाम जी बैं आपको बता दूँ कि आज ही कि मैं घटना बताता हूं आज कुछ इनसा के अगर हम बात करें लोग सबह चुनावों की लोग सबह चुनावों के सातों चरण हुए सातों चरणों में वहाँ इनसा हुई अब बात करते हैं जब भी आप आज नागरिक्ता शंचोतन कानून में भारत बंद बुलाए गया उसके विरोध में और आज पूजा पंडाल कोई अपबाद नहीं है मतलब कितना बेशर्मी भरा यह बयान है यह और कहते हैं कि शरस्वती पूजा का जो पंडाल है वो कोई अपबाद नहीं है हम उसको भी लिपापुदी करेंगे हम वहाँ पर भी सियासत करेंगे और सियासत भी ऐसी कि आप जो जो है कि सम्विधान के तहट बनाए गया जिस कानून को लोगसवा राजसवा से पारित किया गया और उसके बाद उस कानून पर राश्वपती महुदय महोड लगा दिते हैं लेकि इन लोगों को तो लगता है ने कि इनकी नेशन स्टेटी अलग है जी बिल्कुल नहीं लोग बंगाल के अंदर दुबारा से ब्ढ़ळा लह रहाएगा और पूरी तरह से भगवा करनं बंगाल का होगा उपजार को थे क। उल् 파 इंहि संगैंघान की ऑल्टी गिंति शुरूग हो चुकी Ace pesos देश के नागरेकों से बहार नहीं और बंड़ा देश्यों की खेर नहीं उनके दिन आप फिर गया है उनकी उल्टिकिनती शुरू हो चुकी है। अगर आपके घर कोई जानकारी मांगने आता है तो इसको गलत जानकारी दीजिए। यानि यह मुख्यमंत्री है यह कोई खलीफा हैं यह कोई तुरकेस्तान की खलीफा है जिन लगता है कि मेरे अनुसार चलेगा कोई आसमानी किताब पढ़के मैं जो मेरे मन में आया है कि मैं वो बोलूगी वो करूँगी और मेरे को कोई पंचर लगाने वाला जो है वो उनकी पंचर लगाने वालों की कौम मुझे बचा लेगी बिल्कुल बिल्कुल इनकी जहन में यही भरा हुआ है और यह ऐसा मुझे कईबार यह सरकार नहीं बचने वाली और कैवार उनके बयानों को देखकर ऐसा लगता है जैसे पच्छे मंगल भारत का इससा ही नहीं है उन्हो तो वैसा ही कुछ होने वाला है लेकिन फिलहाल दोस्तों कमेंट बॉक्स में जैशी राम के नारे जरूर लिखें इसके साथ ही आपके बता दू कि ममता बनर जी वो नेता है जो जैशी राम के नारा ना तो बोल सकती है और नहीं सुन सकती है जब को नहीं सुनाईए आज कमें सुनाईए उनको जैशी राम के नारा जाल सहथ है कि जैशी राम के नारे आप जरूर लिखें और देखते हैं कि खाल कैसे उदर वालती हैं एक बात और बेल आइकन दबाकर तुरण मूल कॉंग्रेस पार्टी के मुँपर तमाचा मारिए हमारे चैनल का बेल आइकन ही जैहिन जैवारत नमस्कार